हाय फ्रेंड्स, जिस तरह से आप कोई दुनिया की सबसे शानदार गाड़ी लेकर के आ जाइए, सबसे महंगी गाड़ी लेकर के आ जाइए और उसमें सारे फीचर्स हो, सारे फंक्शंस हो, लग्जरी सेगमेंट की सारी खूबियां हो, बट सिर्फ एक चीज अगर नहीं हो, यानी कि पेट्रोल या डीजल जो भी है, अगर वो ना हो तो गाड़ी किसी काम की नहीं है। इसी तरह से दोस्तों, अगर बिजनेस में अर्निंग्स नहीं है, प्रॉफिट नहीं है, तो कंपनी कितनी भी जबरदस्त हो, स्टॉक कितना भी गजब हो, आज नहीं तो कल दोस्तों उसका डाउनफॉल निश्चित है। और इसलिए जरूरी है कि हम अच्छी क्वालिटी के बिजनेसेस में जिनमें अर्निंग्स ग्रोथ नजर आ रही है उनमें ही अपना स्टेक बिल्डिंग करें। तो आज इस वीडियो में हम ऐसी कंपनीज के बारे में बात करेंगे, तीन कंपनीज के बारे में जिनका प्रॉफिट क्वार्टर ऑन क्वार्टर लगातार बढ़ रहा है और वो अभी भी ओवर वैल्यूड नहीं हुई है, यानी अर्निंग्स बढ़ती जा रही है, प्रॉफिट बढ़ता जा रहा है, लेकिन कंपनी की स्टॉक प्राइस अभी तक बहुत ज्यादा नहीं बढ़ी है। तो चलिए जानते हैं वो कौन से तीन स्टॉक्स हैं और लॉन्ग टर्म में आपको किस तरह से प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने में मदद कर सकते हैं। Let's begin today's Sagarnomics, और फायदा तभी मिलेगा जब वीडियो को आप पूरा देखेंगे, अदरवाइज कोई फायदा नहीं मिलेगा। So let's begin Sagarnomics. So दोस्तों, वीडियो में आगे हम लोग बढ़े और एनालिसिस शुरू करें अपना, उससे पहले आप वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप जरूरी कामों की वजह से भूल जाते हैं, और चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए क्योंकि रिसर्च बेस्ड वीडियो मैं आपके लिए हमेशा इस चैनल पे लाता रहता हूं। सो, दोस्तों, आज के एनालिसिस में सबसे पहली जो कंपनी है वो है फाइनेंशियल फील्ड से। अब आज के फाइनेंशियल फील्ड को पहले आपको समझने की जरूरत है। आपने देखा होगा कुछ समय से प्राइवेट बैंक्स जो है वो बहुत ही अंडर वैल्यूड सिचुएशन में चल रहे हैं, यानी उनकी प्राइस नहीं बढ़ रही है। पब्लिक सेक्टर बैंक्स ने रैली दिखाई थी लेकिन उसके बाद में उनमें भी एक ठहराव आ गया है। कुल मिलाकर के एनबीएफसीज जो है वो कुछ समय तक ठीक चल रही थी, माइक्रो फाइनेंस कंपनियां हो चाहे कमर्शियल व्हीकल फाइनेंस कंपनियां हो, सभी में एक ठहराव सा आया हुआ है और उसकी एक ही वजह है दोस्तों, और वो वजह है कि डिपॉजिट ग्रोथ से ज्यादा क्रेडिट ग्रोथ का होना, यानी कम लोग डिपॉजिट करवा रहे हैं बैंक्स में, लेकिन जो लोन देने की जो रेट है वो ज्यादा है। इसका मतलब बैंक्स के पास में लिक्विडिटी का इश्यू है। अब इसको देखते हुए कुछ कंपनियों ने बड़े इनोवेटिव तरीके निकाले हैं और उन्हीं में से एक कंपनी है जिसने इनोवेटिव तरीका निकाला है और वो दोस्तों है आपके सामने ये श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड। और इसकी खास बात दोस्तों ये है कि करीब 1,32,000 करोड़ की मार्केट कैप वाली ये एक लार्ज कैप कंपनी है। 3500 के आसपास में इसकी प्राइस चल रही है। लेकिन करती क्या है company? Company basically financial space में यानी डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी है। ये वो कंपनी है जो कि डिपॉजिट ले सकती है और साथ में इसकी 1700 से ज्यादा ब्रांचेज है, जिनमें 831 ब्रांचेज दोस्तों इनकी रूरल रूरल सेंटर्स में यानी गांव में है। साथ में दोस्तों ये कंपनी हर तरीके के फाइनेंस में है, व्हीकल फाइनेंस में है, जनरल इंश्योरेंस में है, लाइफ इंश्योरेंस में है और इसके साथ में कंज्यूमर फाइनेंस में है, हाउसिंग फाइनेंस में है, यानी सभी तरीके की फाइनेंसेस में ये कंपनी काम करती है। 17 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है और इंडस्ट्री का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है 23.9, जिससे कि ये कम है। पित्रोस्की स्कोर को हम लोग फाइनेंशियल कंपनीज में कंसीडर नहीं करते हैं। 25% प्रॉफिट प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। सेल्स की ग्रोथ 18%, उससे थोड़ी सी ज्यादा 23% प्रॉफिट की ग्रोथ भी इसमें नजर आ रही है पांच साल के हिसाब से। आरओसी 11% ज्यादा है, आरओई 15.9% ज्यादा है। पर अब आप ये कहेंगे कि सर ये नंबर्स तो ठीक है, लेकिन आपने इस, इस सेक्टर को क्यों चुना, इस कंपनी को क्यों चुना, क्या खास बात रही है आपको इसके सेलेक्ट करने के बारे में? तो दोस्तों इसकी वजह बताता हूं मैं आपको। ये आपके स्क्रीन जैसा कि यहां पर आप देख पा रहे हैं, Shriram finance plans to raise up to dollar 1.5 billion, कितना हुआ, लगभग 15,000 करोड़ रुपए, from FI foreign investors in FY25 says the CEO। इसका मतलब क्या हुआ, अब आप ये देखिए कि यहां ना सारी लड़ाई है फाइनेंसेस को मोबिलाइज करने की, यानी कि डिपॉजिट्स लेने की। अरे भैया, अगर एनबीएफसी और बैंक्स के पास में पैसा होगा तभी तो वो किसी को क्रेडिट पे दे पाएंगे। आज आपकी जेब में अगर पैसे हैं तो आप किसी को उधार दे सकते हो ना, जब पैसे ही नहीं है तो उधार कैसे दोगे? और इसीलिए इंडिया में जब उधार लेने की बारी आई तो डिपॉजिटर्स, देखिए ध्यान से समझिएगा डायनेमिक्स को, हो क्या रहा है कि जो डिपॉजिटर्स है यानी आपके हमारे जैसे लोग, वो जो बैंक में और एनबीएफसी में अपना पैसा रखते हैं, उन्होंने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है और इस वजह से जो बैंक्स में या एनबीएफसीज में पैसा पहुंचना चाहिए था वो नहीं पहुंच पा रहा है। नतीजा, इन कंपनीज को पैसा रेज करने में स्ट्रगल करनी पड़ रही है कि या तो ये ज्यादा रेट दें तब इनको पैसा मिलेगा या फिर कोई और तरीका निकालेंगे। और श्रीराम फाइनेंस ने जो समझदारी वाला काम किया है, इन्होंने इंडिया से बाहर से करीब 15,000 करोड़ रुपए जो है वो इन्होंने मोबिलाइज करने शुरू किए कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। तो उससे फायदा क्या होगा, इनका जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है वो इंक्रीज हो जाएगा। अब यहां पर दोस्तों थोड़ी सी इनकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को हम देखते हैं और आप देख सकते हैं इनकी जो टोटल इनकम है वो 20% से ग्रो किए है। नेट इंटरेस्ट इनकम जो इनका मेन मार्जिन, जो इनका मुनाफा है वो 20.63% से, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 18.21% से। तो अगर नेट इंटरेस्ट मार्जिन से इनकम से प्रॉफिट तक सिर्फ दो ही परसेंट का चेंज आया है, इसका मतलब दोस्तों इनके ऊपर और ज्यादा बर्डन नहीं है इंटरेस्ट पेमेंट की और टैक्सेशन की, यानी ये दोनों अच्छे से सब कुछ दो परसेंट के अंदर ही मैनेज कर रहे हैं लगभग। और अर्निंग पर शेयर इनकी 17.82% है, जो अपने आप में एक बड़ी ही अच्छा नंबर है।
टेक्निकल्स की बात करें दोस्तों तो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इसका जो चार्ट है वो लगातार एक कंसिस्टेंट ग्रोथ को शो कर रहा है और साथ में अगर आप वॉल्यूम को देखेंगे तो आपको पता पड़ेगा कि इसमें एक मॉडरेट लेवल ऑफ ट्रेडिंग हमेशा बनी हुई है, यानी ये बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ने की या बहुत ज्यादा तेजी से गिरने की बजाय लो बीटा स्टॉक के तौर पे चलती हुई आपको नजर आ रही है। वहीं आप अगर वीकली चार्ट पे जाएंगे तो आपको इसकी जो ग्रोथ रेट है वो ज्यादा अच्छी नजर आएगी। यानी एक चीज तो पक्की है कि कंपनी कंसिस्टेंसी में बिलीव करती है। यही दोस्तों कंसिस्टेंसी की जरूरत पड़ती है आपकी लर्निंग में भी, क्योंकि लर्निंग और अर्निंग आपस में जुड़े हुए हैं। तो अगर आप कंसिस्टेंटली अपनी नॉलेज को लगातार बढ़ाते रहते हैं तो यकीन मान के चलिए आप आसानी से एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकते हैं और लाइफ लॉन्ग वेल्थ क्रिएशन कर सकते हैं। इसके लिए बहुत सारी डिग्रीज की जरूरत नहीं है, एक सिस्टमेटिक अप्रोच चाहिए। और उसके लिए मेरे पास में आपके पास में दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है कि आप हमारी मेंबरशिप से जुड़िए, जो यूट्यूब पर मेंबरशिप प्रोग्राम है हमारा, उसको जरूर चेक करिए। एक आ, समोसे की, चाय की और साथ में एक मूवी की कॉस्ट के अंदर अंदर आपको लेटेस्ट इंफॉर्मेशन पूरी रिसर्च वे में रिसर्च वे में आसानी से मिल जाएगी मेंबरशिप में। तो डिटेल्स चेक करिएगा। और दूसरी चीज, अगर आप सिस्टमेटिकली ये पता करना चाहते हैं कि 5000 स्टॉक्स में से अच्छे स्टॉक्स को कैसे मिनटों में ढूंढ करके निकालें, तो उसके लिए एक पूरा स्ट्रक्चर्ड क्वेरीज का एक हमने एक प्रोग्राम बना रखा है, जो कोई भी नॉन फाइनेंस बैकग्राउंड वाला, नॉन कोडिंग बैकग्राउंड वाला भी आसानी से सीख के और अच्छे स्टॉक्स को सर्च कर सकता है। उसके लिए स्टॉक सिलेक्शन की जो Masterclass है, इसका और मेंबरशिप दोनों का लिंक आपको दोस्तों पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके देखिएगा। और हमारी वेबसाइट पे आपको फ्री कोर्सेज भी मिल जाएंगे आराम से, तो जरूर जाइए, पांच मिनट निकाल के चेक जरूर करिएगा, आपको डेफिनेटली फायदा होगा उससे। चलिए अब बात करते हैं हमारे स्टॉक नंबर थ्री की, और स्टॉक नंबर थ्री आपके स्क्रीन पर ये रहा। सो माफ कीजिएगा दोस्तों, ये स्टॉक नंबर टू ही है और नाम है इसका इंडस पावर लिमिटेड। एक लाख करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी है। और दोस्तों ये वो <laughs> ये वो इंटरेस्टिंग कंपनी है जिसके पीछे सारी टेलीकॉम कंपनियां लड़ने में लगी हुई है। एयरटेल ने इसमें अच्छा खासा स्टेक ले रखा है, वोडाफोन आइडिया के साथ में भी इसका आ, आपस में कुछ चल रहा है <laughs> क्या चल रहा है वो तो मैं क्या बताऊं। और साथ में एक्चुअली पहले समझे कि क्यों ऐसा है और ये कंपनी करती क्या है। तो इंडस पावर इन दिनों में सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल कंपनीज में से या बिजी कंपनीज में से एक है। बेसिकली दोस्तों ये मोबाइल टावर लगाने का काम करती है। तो जितनी भी टेलीकॉम कंपनीज है वो टावर पर डिपेंडेंट है और टावर लगाती है इंडस टावर, ठीक है। तो अब आपने समझ लिया कंपनी का बैकग्राउंड। तो यहां पर इसका जो एक प्लस पॉइंट है वो ये है दोस्तों कि ये एक पावरफुल सप्लायर है सारी टेलीकॉम इंडस्ट्रीज के। और आप यहां पर देख सकते हैं कि Indus Tower has added 18,900 micro macro towers and 3,000 lean towers, छोटे वाले, in the first 9 months of 2024। Tenancies added on these macro towers totals to 17,848। That means कि ये कंपनी 18,900 लगभग लगभग 19,000 टावर्स लगा चुकी है इसी साल के अंदर। और इसने सबके लिए टावर्स लगाए हैं, जियो के लिए लगाए हैं इसने, भारतीय एयरटेल के लिए लगाए हैं, वोडाफोन आइडिया के लिए लगाए हैं, और इस प्रकार से ये की सब्सक्राइबर बन जाती है। और यही वजह है दोस्तों कि इसको क्रिसिल ने दिया है शॉर्ट टर्म में ए वन प्लस रेटिंग और लॉन्ग टर्म के हिसाब से CRISIL A A plus rating. So business में दम है तभी इसको ये रेटिंग मिली है। और दोस्तों इस कंपनी की एक खास बात यह है कि ये डार्लिंग ऑफ स्टॉक मार्केट बन गई है, वैसे ही जैसे कभी यूनिटेक, सुजलॉन एनर्जी, जीएमआर इंफ्रा ये हुआ करते थे आज से 10 साल पहले, 12 साल पहले। यानी हल्की सी भी छोटी सी भी खबर, चाहे पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव हो, इसकी प्राइसेस पे बहुत तेज असर डालेगी। रीजन ये है कि जब से वोडाफोन आइडिया ने इसका पेमेंट किया है तो आपको लगेगा तो इन्वेस्टर्स ने माना कि कंपनी ग्रो कर रही है, लेकिन साथ ही जैसे ही कोई कैपिटल स्ट्रक्चर की प्रॉब्लम सामने आती है तो कंपनी को नेगेटिव तरीके से भी देखा जाता है। कहने का मतलब ये हाई बीटा स्टॉक है और इसलिए आपको इसको कॉशियसली बहुत ध्यान से इसमें स्टडी करके ही अपना डिसीजन लेना चाहिए। कभी भी 1-2% से ज्यादा स्टेक ऐसी कंपनीज में आपको नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि स्टॉक मार्केट में दोस्तों रिस्क तो रहती है और ऐसी कंपनीज में जहां हाई बीटा है वहां रिस्क थोड़ी सी ज्यादा होती है। बात करते हैं थर्ड पॉइंट की और थर्ड कंपनी, लेकिन उससे पहले इसके एक बार टेक्निकल चार्ट पे भी नजर डाल लेते हैं। और ये दोस्तों इंडस टावर का जो टेक्निकल चार्ट है वो आपके स्क्रीन पर है और आप देख सकते हैं यहां पर कि ये कंपनी ने मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर दिया twenty second April, twenty ninth April 2024 को, और उसके बाद से ये कंटिन्यूअसली एक लॉन्ग टर्म आप देखिए कि ग्रोथ साइकिल पे चल रही है। लेकिन रिसेंटली यहां पर इनका बुल ट्रेंड जो है वो टूटा 26 अगस्त को, और अगर आप देखें इसके बाद में मेजर करेक्शन भी आया, यानी कि ये बिल्कुल गैप डाउन निकली और साथ में करीब 374 के आसपास में इसका स्टॉक भी गया। पर दोस्तों यहां ये बा-, बात ध्यान रखनी होगी कि इसका जो नेक्स्ट लेवल है, जो सपोर्ट लेवल था वो ब्रेक किया है इसने, और सपोर्ट लेवल को ये अगर वापस से अचीव करती है, यानी ये 400 से ऊपर लगभग लगभग मैं कहूंगा 410 के ऊपर अगर ये क्लोज होती है तो अगेन इसको 450 470 के आसपास जाने का मौका मिल जाएगा। ये डेली चार्ट्स पे। लेकिन अगर आप, आप मंथली चार्ट्स पे देखेंगे तो आपको पता पड़ेगा कि थोड़ा सा प्रेशर तो इसमें डेफिनेटली रहने वाला है, लेकिन लॉन्ग टर्म जो इसकी ग्रोथ है वो इंटैक्ट है, अभी भी ये बुलिश मूवमेंट में आपको नजर आएगा। बट अगेन मैं आपको कह रहा हूं दोस्तों, ऐसे स्टॉक में रिस्क की रिस्क की संभावना ज्यादा होती है, सो बी कॉशियस।
अब बढ़ते हैं हमारे तीसरे स्टॉक की तरफ और उसका नाम है रेमंड लिमिटेड। दोस्तों इस पे हमने पहले भी डिस्कशन किया है और मैं सच बताऊं, अगर आप ये प्राइस के पीछे भागने की आदत छोड़ दें, जो बहुत मुश्किल है, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ प्राइस को देख करके भागना पीछे बंद कर दें और आप बिजनेस क्वालिटी को भी देखें तो आप या यकीन मानिए कि कॉर्पोरेट एक्शन से भी काफी फायदा हो सकता है। जैसे रेमंड्स जो है वो अंडरडॉग रहा हुआ है, इस पे ज्यादा कोई हाईलाइट मतलब ऐसा नहीं है कि इसकी रात दिन खबरें आ रही हो, लेकिन इसने अभी जो शेयर स्वैप का जो रेशियो है उसके थ्रू जिन लोगों के पास रेमंड्स के शेयर पड़े हुए थे उनको एक्स्ट्रा शेयर भी मिल गए हैं रेमंड्स लाइफस्टाइल के। तो बिना कुछ किए ही आपको एक अलग से दूसरे बिजनेस में पार्टिसिपेशन मिल रहा है डीमर्जर के बाद में, तो ऐसी चीजों पे आपकी नजर होनी चाहिए। बहरहाल हम देखें तो ये करीब अट्ठारह सौ रुपए के आसपास चल रहा है, बारह हजार करोड़ रुपए की मार्केट कैप है और ये कहते हैं ना द कंप्लीट मैन जो एड हुआ करता था रेमंड्स का, वो हम सभी जानते हैं। तो ये एक बहुत पॉपुलर ब्रांड है और बेस्ट पार्ट ये रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी दोनों 30% से ज्यादा है। क्या करती है कंपनी? सूटिंग्स में, शर्टिंग्स में, इनमें डील करती है, लेकिन साथ ही इन्होंने अपने बिजनेस को डीमर्ज किया है, लाइफस्टाइल बिजनेस को अलग कर दिया है जिसमें आपकी सूटिंग शर्टिंग जाएगी और जो मेन बिजनेस है दोस्तों वो इनका बिजनेस जो है वो रह गया है प्रॉपर्टीज का और इंजीनियरिंग गुड्स का, जिस बिजनेस को ये साइमल्टेनियसली अलग रेमंड में चला रहे हैं। यहां टेक्निकल चार्ट रेमंड्स का आप देख सकते हैं। डेली चार्ट पे आप देखेंगे तो यहां पर एक मेजर जो रेजिस्टेंस है आपका और मेजर सपोर्ट लेवल मैं आपको आपकी स्क्रीन पे दिखा देता हूं कि करीब करीब 1848 के आसपास में इसमें सपोर्ट है और जो मेजर रेजिस्टेंस है जिसको इसने तीन बार टच किया है वो है करीब करीब सत्ताईस सौ रुपए के आसपास का, बाईस सौ रुपए के आसपास का। अगर ये दोस्तों देखिए यहां से बाउंस बैक होता है तो 1800 से 2200 तक जाना इसका लगभग मतलब आसान है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। लेकिन लॉन्ग टर्म में आप अभी भी देखेंगे तो 2200 का स्तर तोड़ने के बाद में ये 2600 के स्तर तक भी मिड टर्म में जा सकता है। क्वालिटी ऑफ बिजनेस में कहीं कोई ऐसी समस्या है नहीं। और साथ में बात यह है दोस्तों कि इसमें आ, अभी लेकिन फंडामेंटल्स और टेक्निकल्स पे हमें नजर इसलिए रखनी होनी चाहिए क्योंकि दोस्तों अभी डीमर्जर हुआ है, इसके बाद में एक या दो क्वार्टर तक हमें इस पे नजर रखनी पड़ेगी जिससे समझ में आए कि डीमर्जर से बिजनेस दोनों उनको कितना फायदा हुआ है और कितनी स्ट्रीमलाइन इनकी कैपिटल स्ट्रक्चर काम कर रही है। सो, दोस्तों ओवरऑल ये एनालिसिस था तीनों स्टॉक्स का। उम्मीद करता हूं कि आपको इससे कुछ नई जानकारी मिली होगी और हाँ, आपको अगर कुछ भी जरा फायदा हुआ है तो जरूर मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। बहुत सारे लोग लिख के बताते हैं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों इसके अलावा आपका कोई क्वेश्चन है, किसी पर्टिकुलर स्टॉक पे आप वीडियो चाहते हैं या किसी फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट को आप समझना चाहते हैं तो उसके बारे में बताइएगा, मैं जरूर उसके ऊपर वीडियो लेकर के आऊंगा। आपने इतना टाइम दिया, इतना प्यार दिया, वीडियो शेयर किया क्या नहीं किया तो कर दीजिए ना, वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों आपने इतना सपोर्ट दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद।